हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का My Exam YouTube channel पर। तो आज की वीडियो में हमारी जो Lucent Computer की जो सीरीज स्टार्ट कर रखी थी हमने, उसका नेक्स्ट पार्ट करते हैं आज की वीडियो में। तो आज की वीडियो में देखेंगे जितने भी क्वेश्चन हैं आपके कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो यदि आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इससे पहले के आपने पार्ट्स नहीं देखे हैं, एक से लेकर छः पार्ट्स हमारे ऑलरेडी कवर हो चुके हैं, तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी Lucent Computer की, तो वो आप जाकर देख सकते हैं, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, एक वेब पेज को इंटरनेट पर प्रस्तुत करने के लिए आवश्यक है। यानी कि जब आप एक वेब पेज को इंटरनेट पर प्रस्तुत करते हैं उसके लिए आपके पास क्या होना चाहिए, तो उसके लिए आपके पास वेब सर्वर होना चाहिए, वेब ब्राउजर होना चाहिए और इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। ठीक है, ये तीनों चीज़ होनी चाहिए। तो यानी कि ऑप्शन क्या होगा, all of the above. Next है ईमेल है, तो ईमेल क्या है आपकी इलेक्ट्रॉनिक मेल है, तो इसको हम बोलते क्या है, ये आपका ऑनलाइन कम्युनिकेशन होता है जिसको हम चैटिंग बोलते हैं। यदि आप किसी के पास अपना मैसेज सेंड करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन सेंड कर सकते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, ऑनलाइन कम्युनिकेशन। नेक्स्ट देखते हैं, किसी वेब पेज के एड्रेस के बाद होता है, जो आपका वेब पेज का एड्रेस होता है उसके बाद आपका क्या आता है। ठीक है, तो वेब पेज का जो एड्रेस है उसके बाद आता है आपका होस्ट सर्वर। ठीक है, जो उस वेब पेज को होस्ट कर रहा है उसका आपका एड्रेस आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट से जुड़े कंप्यूटर को पता देने वाली प्रणाली है। तो इंटरनेट से जुड़े जो कंप्यूटरों का को पता देने वाली प्रणाली कौन सी है, तो उसको हम बोलते हैं डीएनएस। ठीक है, क्या बोलते हैं, डीएनएस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर उपलब्ध सुविधाएं हैं, जो आपकी इंटरनेट पर सुविधाएं उपलब्ध हैं वे कौन-कौन सी हैं आपकी, तो आपकी एफटीपी है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ईमेल भी है आपके इंटरनेट पर और ई कॉमर्स भी है। तो तीनों की तीनों हैं, तो ऑल ऑफ the above आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल के प्रथम भाग में होता है, तो जो आप ईमेल है उसके फर्स्ट पार्ट में क्या होता है, तो उसके फर्स्ट पार्ट में आपका सेंडर्स का एड्रेस होता है जो भेजने वाला होता है, और जिसको भेजनी है उसका एड्रेस होता है, और ईमेल का सब्जेक्ट होता है। ठीक है, जो भी आप रिलेटेड भेज रहे हैं ईमेल उसका क्या सब्जेक्ट है, तो फर्स्ट पार्ट में आपकी ये तीनों की तीनों चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट है, ईमेल प्रारूप के किस भाग में वास्तविक संदेश लिखा जाता है। जो आप मैसेज लिखते हैं वो किस में लिखते हैं, बॉडी में लिखते हैं। ठीक है, वास्तविक संदेश जो आप लिखते हैं वो बॉडी में लिखते हैं, और वो कौन से पार्ट में होता है आपका, वो थर्ड भाग में। ठीक है, कौन से में होता है, थर्ड पार्ट में। नेक्स्ट है, निम्न में से वेब ब्राउजर है, तो वेब ब्राउजर कौन कौन से हैं आपके निम्न में से, तो आपका विन वेब भी एक वेब ब्राउजर है। ठीक है, इंटरनेट एक्सप्लोरर भी आपका एक वेब ब्राउजर है, एक नेटस्केप भी आपका क्या है, वेब ब्राउजर है। तो तीनों के तीनों आपके क्या है, वेब ब्राउजर हैं। तो ये याद रखने हैं आपको, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कौन कौन से आपके वेब ब्राउजर है, कौन से नहीं है।
नेक्स्ट है, निम्न में से वेब प्रोग्रामिंग से रिलेटेड लैंग्वेज है। जो आप वेब प्रोग्रामिंग लिखते हैं उससे रिलेटेड कौन सी है आपकी, जो भी आपके वेब पेज लिखने के लिए आप जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज करते हैं वो आपकी कौन सी है, तो वो आपकी है H T M L, hyper text markup language. Next है, सॉफ्टवेयर प्लगइन के लिए सर्वप्रथम ब्राउजर है, ठीक है। सॉफ्टवेयर प्लगइन के लिए कौन सा वेब ब्राउजर है, ठीक है, तो आपका है वो नेटस्केप, ठीक है, नेटस्केप नेविगेटर। नेक्स्ट है, सर्च इंजन है, तो आपका इनमें से सर्च इंजन कौन सा है, तो आप देखेंगे याहू डॉट कॉम भी आपका सर्च इंजन है, खोज डॉट कॉम भी आपका सर्च इंजन है और अल्टाविस्टा भी आपका एक सर्च इंजन है। तो तीनों के तीनों आपके क्या है, सर्च इंजन है। नेक्स्ट है, वेबसाइट लिखने का सही तरीका क्या है। जब आप कभी वेबसाइट लिखते हैं तो आपका सही तरीका होता है डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट, जो भी आप साइट लिखते हैं डॉट कॉम, ठीक है। इनके बीच में ना तो आप इनका स्लैश का यूज करते हैं ना आप स्पेस का यूज करते हैं, ओनली डॉट के बाद जो आपकी वेबसाइट है वो आप यूज करते हैं। तो कौन सा ऑप्शन होगा आपका, B option, W W dot Yahoo dot com, ठीक है। तो क्या होगा, बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर पर इंटरनेट पर किसी दूसरे व्यक्ति से बात करना कहलाता है। तो यानी कि जब आप कंप्यूटर पर दूसरे व्यक्ति से बात करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, चैटिंग बोलते हैं। नेक्स्ट है, शेयरवेयर है। जो आपके शेयरवेयर है क्या है, तो कंपनी जो शेयरवेयर है आपके सॉफ्टवेयर होते हैं फ्री में, ठीक है, एक ट्रायल के रूप में फ्री में उपलब्ध कराती है, उसके बाद आपकी पेमेंट लेना स्टार्ट करती है, कुछ पीरियड के लिए आपको फ्री देती है वो, ठीक है। तो प्रोग्राम के लिए रजिस्टर्ड सॉफ्टवेयर जो ट्रायल पीरियड के लिए उपलब्ध होते हैं, ठीक है, ठीक है, सिर्फ ट्रायल पीरियड के लिए आपके पास वो फ्री उपलब्ध होते हैं, उसके बाद वो चार्जेस लेना आपका स्टार्ट करती है। तो आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी। नेक्स्ट है, इंटरनेट का स्वामी है। तो इंटरनेट का अभी तक कोई भी स्वामी नहीं है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका none of the above. Next है, वेबसाइट को नेविगेट करने के लिए यूजर्स को डैश में प्रवेश करना होता है। तो वेबसाइट को नेविगेट करने के लिए यूजर्स को कहाँ पर करना पड़ता है प्रवेश, तो वो आपका क्या होगा, यूआरएल। क्या होगा, यूआरएल में, ठीक है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सर्च इंजन है। तो इससे पहले भी हमने एक क्वेश्चन किया था सर्च इंजन से, वहां पर था आपका अल्टाविस्टा, याहू, और यहाँ पर आपका गूगल है, ये भी क्या है, सर्च इंजन है। तो उपरोक्त सभी आपके क्या होंगे, सर्च इंजन। और सबसे ज्यादा यूज होने वाला आपका कौन सा है, गूगल। नेक्स्ट है, इंटरनेट पर किसी दूसरे के मेल बॉक्स में संदेश भेजना क्या कहलाता है। यदि दूसरे के मेल बॉक्स में आप संदेश भेजते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, ईमेल। क्या बोलते हैं, ईमेल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक प्रकार का प्रोटोकॉल है? तो प्रोटोकॉल क्या है आपका? एक प्रकार का टीसीपी आईपी। टीसीपी आईपी एक प्रकार का आपका प्रोटोकॉल है। नेक्स्ट है, विशेष सूचना से संबंधित परिणाम प्राप्त करने के लिए प्रयोग आता है। ठीक है, किसी विशेष सूचना से संबंधित आपको परिणाम प्राप्त करने हैं तो उसके लिए क्या प्रयोग में आता है? तो उसके लिए आता है सर्च इंजन। कोई भी आपको सूचना, किसी भी चीज़ से रिलेटेड कोई सूचना प्राप्त करनी है तो उसके लिए आप सर्च इंजन का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है, किसी वेब सर्च इंजन का प्रयोग सबसे अधिक किया जाता है, तो कौन सा सर्च इंजन है जिसका प्रयोग सबसे अधिक किया जाता है? तो वो है गूगल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल भेजने के लिए आपको उसका डैश जानना आवश्यक है। यदि आपको किसी के पास ईमेल भेजनी है तो आप उसका क्या मांगते हैं? ईमेल एड्रेस मांगते हैं कि आपका ईमेल एड्रेस क्या है, कि आप उसके ताकि मेल बॉक्स में क्या भेज सके, संदेश भेज सके। तो आपके पास उसका ईमेल एड्रेस होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है, डॉट कॉम एक प्रकार की व्यवस्था वेबसाइट को सूचित करता है। तो आपकी कुछ वेबसाइट होती हैं, जैसे आप देखेंगे W W dot Yahoo dot com, ठीक है, तो इस डॉट कॉम का मतलब क्या होता है? कॉमर्शियल मतलब होता है, यानी कि वाणिज्य। ठीक है, क्या मतलब होता है? वाणिज्य। जैसे ऑर्ग लिखा मिलेगा आपको तो डॉट ओ आर जी का मतलब क्या होता है? ऑर्गेनाइजेशंस। ठीक है, तो इस तरह से आपको ये पता होना चाहिए चीज़ें क्या है। डॉट कॉम एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है ये। नेक्स्ट है, आईएसपी का मतलब क्या है? तो आईएसपी का मतलब क्या है आपका? Internet service provider. Internet service provider. Next question है, डैश प्रोग्राम है जो वेब रिसोर्सेज के लिए प्रवेश मार्ग प्रदान करते हैं। तो वेब रिसोर्सेज के लिए प्रवेश मार्ग प्रदान कौन करते हैं आपके? तो वो है ब्राउजर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व भर में कौन सा वेब सर्च इंजन प्रयोग में किया जाता है? तो वो कौन सा है आपका? गूगल। सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाने वाला कौन सा है आपका? गूगल। नेक्स्ट है, इंटरनेट पर किसी विशिष्ट विषय पर चर्चा को डैश कहा जाता है। यदि आप इंटरनेट पर किसी विशिष्ट विषय पर चर्चा करते हैं तो उसको क्या कहते हैं? समाचार समूह। नेक्स्ट है, यूआरएल का पूरा नाम क्या है? तो यूआरएल यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्या है? Uniform resource locator. Next है, डैश ऐसे विषय प्रोग्राम है जिनको जावा में लिखा गया है। तो जावा आपकी एक क्या है? इंटरनेट लैंग्वेज है। तो इस कौन से प्रोग्राम है आपके जिनको जावा में लिखा गया है? तो वो आपके क्या है? एप्लेट्स। क्या है आपके? एप्लेट्स हैं।
नेक्स्ट है एफटी का मतलब क्या है? एफटीपी, एफटी का मतलब क्या है? File transfer protocol, file transfer protocol, sorry file transfer protocol. Next है यदि आप एचटीटीपी ये आपका W W dot list of dot org पते को टाइप करते हैं तो उसमें ओ आर जी का मतलब क्या है? तो इससे पहले हमने डॉट कॉम का मतलब किया था, तो वहाँ पर मैंने बताया था डॉट कॉम मतलब कॉमर्शियल यानी कि वाणिज्य, तो डॉट ओ आर जी का मतलब क्या है? वाणिज्य संबंधी आपका क्या है? संगठन संबंधी वेबसाइट, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन से आपकी ये रिलेटेड होती है। किससे होती है? ऑर्गेनाइजेशन से। नेक्स्ट है वर्ल्ड वाइड वेब में किसी विशिष्ट विषय को ढूंढने के लिए आप डैश और डैश का प्रयोग करते हैं, तो किसका प्रयोग करते हैं आप? डब्ल्यू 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 डॉट जो आपका होता है, W W world wide web जो होता है, उसमें आप किसी विशिष्ट विषय को ढूंढते हैं तो उसके लिए आप किसका प्रयोग करते हैं? तो उसके लिए आप करते हैं सर्च इंजन एंड इंडेक्स का, सर्च इंजन एंड इंडेक्स का। नेक्स्ट है एक लोकप्रिय चैटिंग सेवा को कहा जाता है, तो आपकी एक लोकप्रिय जो चैटिंग सेवा उसको क्या बोलते हैं? Internet relay chat, internet relay chat. Next है जब आप किसी टॉपिक के लिए डैश का प्रयोग करते हैं तो उसके द्वारा खोजी गई सूचना एक डाटाबेस के जैसे ढांचे में संगठित हो जाती है, ठीक है, संगठित हो जाती है, तो उसका मतलब क्या है आपका? तो वो क्या होता है आपका? सर्च इंजन। क्या है? Search engine. जब आप किसी टॉपिक के लिए सर्च इंजन का प्रयोग करते हैं तो टॉपिक के लिए हम किसका यूज करते हैं? सर्च इंजन का। नेक्स्ट है डोमेन नाम के पीछे डॉट के बाद आने वाली आखिरी भाग को क्या कहा जाता है? ठीक है, डोमेन नाम जो आप लिखते हैं उसके बाद जो डॉट के बाद जो नाम आता है लास्ट नेम, उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं डोमेन कोड्स। नेक्स्ट है वेब पेज डिजाइन करते समय निम्नलिखित स्क्रिप्ट भाषा का प्रयोग किया जाता है। तो वेब पेज आप जब डिजाइन करते हैं निम्न में से कौन सी भाषा का प्रयोग करते हैं? तो वो आपकी क्या है? H T M L, hyper text markup language. Next है ईमेल क्या है? तो ईमेल क्या है आपका? इंस्टेंट मैसेजिंग, ठीक है, ईमेल क्या है? Instant messaging. Next है I am का मतलब, अभी हमने पढ़ा इंस्टेंट मैसेजिंग किसको बोलते हैं? ईमेल को। तो I am का मतलब क्या होता है? Instant messaging. Next है डायरेक्टरी सर्च को डैश भी कहा जाता है। जो आपकी डायरेक्टरी सर्च है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं डायरेक्ट सर्च। नेक्स्ट है यूआरएल क्या है? तो यूआरएल की हमने पहले फुल फॉर्म देखी थी, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो यूआरएल का मतलब क्या होता है? तो यूआरएल का मतलब क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब के संसाधन का एक पता, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका नेटस्केप नेविगेटर एक प्रकार का डैश है। तो नेटस्केप जो नेविगेटर है आपका क्या है, एक प्रकार का वो ब्राउजर है। नेक्स्ट है कनेक्टिविटी का मूल सिद्धांत किससे संबंधित है? तो जो कनेक्टिविटी है उसका मूल सिद्धांत किससे संबंधित है आपका, तो वो है आपका लोगों और संसाधनों से जुड़ने के लिए कंप्यूटर नेटवर्क का उपयोग करना। ठीक है, कनेक्टिविटी का मतलब क्या है, लोगों या संसाधनों से जुड़ने के लिए कंप्यूटर नेटवर्क का उपयोग करना। नेक्स्ट है संचारण माध्यम को, संचारण जो आपके माध्यम है जो डेटा को पहुंचाता है जाना जाता है। ठीक है, जो आपका संचारण माध्यम है जो डाटा को पहुंचाता है, ट्रांसफर करता है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, तो उसको बोलते हैं आप उपकरणों को भेजना और प्राप्त करना। ठीक है, नेक्स्ट है ब्लूटूथ तरंग सूचना संचारण प्रणाली का एक प्रकार है जो लगभग इस दूरी के लिए बेहतर है। तो जो ब्लूटूथ रेडियो आपकी तरंग सूचना संचारण प्रणाली का एक प्रयोग है आपका, तो ये कितनी दूरी के लिए आपका एक, ठीक है, कितनी लगभग दूरी के लिए बेहतर है, तो ये कितनी दूरी के लिए बेहतर है आपका, लगभग 30 फुट की दूरी के लिए बेहतर है आपका। नेक्स्ट है डिजिटल कम्युनिकेशन को सहयोग देने के लिए बड़ी संस्थाओं द्वारा उपयोग की जाने वाली विशेष उच्च गति की लाइनें कहलाती हैं। ठीक है, जब आप डिजिटल कम्युनिकेशन करते हैं को उसको हेल्प करने के लिए जो भी आपकी संस्थाएँ हैं तो उच्च गति की लाइनों कहलाती हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, T one and T three. ठीक है, T one and T three. ठीक है, हाई स्पीड डेटा लाइंस हैं आपकी ये T one and T three. Important question है वेरी ये आपका। नेक्स्ट है कंप्यूटरों के बीच डेटा के आदान प्रदान के नियम को क्या कहते हैं। यदि इससे पहले हमने किया था कंप्यूटर के बीच जो डाटा आदान प्रदान किया जाता है उसको क्या बोलते हैं हम, भेजना और प्राप्त करना। इसके नियम को क्या बोलते हैं, तो इसके नियम को हम बोलते हैं प्रोटोकॉल। ठीक है, एक सेट्स ऑफ रूल्स होता है आपका, ठीक है, प्रोटोकॉल जिसको हम बोलते हैं आपका। नेक्स्ट है दो या दो से अधिक कंप्यूटर को जोड़ा जाता है ताकि वे एक दूसरे से संचार और सूचना का आदान प्रदान कर सके, तो इसको क्या बोलते हैं। जब दो से या दो से अधिक कंप्यूटर को आप जोड़ते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, नेटवर्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नेटवर्क। नेक्स्ट है एक नोड जो दूसरी नोड से संसाधनों का आदान प्रदान करती है वह कहलाती है। ठीक है, तो वो कौन सी नोड है आपकी जो दूसरी नोड से आपका जो संसाधनों का आदान प्रदान करती है, तो उसको क्या बोलते हैं, सर्वर। क्या बोलते हैं उसको, सर्वर।
नेक्स्ट है नेटवर्क कंप्यूटरों की व्यवस्था कहलाती है। जो नेटवर्क कंप्यूटर्स होते हैं उनकी व्यवस्था क्या कहलाती है? तो वो होती है टोपोलॉजी। क्या होती है? टोपोलॉजी। नेक्स्ट है एक डैश संस्था के नेटवर्क को भारी हमले से बचाता है। तो ये आपका एग्जाम्स में पूछा गया है, एक संस्था के नेटवर्क को भारी हमले से, ठीक है, अनवांटेड जो चीज़ों से बचाता है तो वो आपका क्या होता है? फायरवॉल। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है आपका क्वेश्चन, ये बहुत बार रिपीट हो चुका है, उसको क्या बोलते हैं? फायरवॉल। तो ये थे आज की वीडियो के आपके 50 क्वेश्चन। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें यदि आप पहली बार देख रहे हैं चैनल को। तो आज की वीडियो में इतना ही, थैंक यू.